आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now तांबा या निकेल जैसी धातों से बने गहनों को जब सोने के लवन वाले घोल में रखा जाता है तब उन पर सोने की एक पत्री फलत चड़ जाती है तो उसे जो है 0 degree centigrade के नीचे तक शीपली करत करने से या फिर कैसे करके चड़ जाती है यह हमें बताना है तो सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताता हूँ बेटा यह वाली चो है ना इसको हम लोग बोलते हैं बिद्युत धारा का रासाइनिक परभाव ठीक है बेटा अब इसको किस तरीके से किया जाता है एक दबा लिया जाता है ठीक है और उस दब्बे के अंदर क्या कर दिया जाता है बेटा विद्यूत अब घटे भर दिया जाता है ये कुछ इस तरीके से एक को बना विया कैथोड एक को बना विया एक तरफ तो इसको लटका दिया दूसरी तरफ जो है बेटा सोने का ये लटका दिया और इसके अंदर जो है एक विद्यूत अप्गटे भर देते हैं यह होता है विद्यूत अपघर्टे थीक है बेटा अब इसके अंदर क्या कर दिया जाता है बेटा एक को कै्थोर्ट दूसरे को A-Nord बना दिया जाता है यह plus, minus है न अब जो यह वद्यूत अपघर्टे होता है यह पिटा यह अपने प्लस और माइनस आइनों में तूटता है जो प्लस वाला है वो इसके उपर जाने लगता है माइनस वाला इसके उपर जाने लगता है जो कि हमारे इसी का होता है तो जो AU प्लस होता है वो इसके उपर सहींचित होने लगता है और इसके उपर एक पत्ली सी परदच चड़ जाती है यह किसके कारण होता है जो इसके अदर विद्युधारा प्रवाहित होती है तो जो हमारा सही जवाब अच्छा इसी को हम लोग क्या बोलते हैं विद्युधारा का रासाइलिक प्रवाव कहते हैं जिससे के हम लोग एक परत के उपर दूसरी परत को चढ़ाते हैं basically, यह हमारे भूतिक विज्ञान में भी पढ़ाया जाता है इस चीज के बारे में, ठीक है, इसको हम लोग electroplating कहते हैं, क्या बोलते हैं, electroplating, ठीक है बेटा, यह कहते हैं, तो जो सही जवाब आजागा, वो ह कि यह गलाप रुचेंगे